हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू निटिंग चुटर आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं दिखिए यह बिल्कुल डिफ्रेंट टाइप की बूटीज इसका बनाने का तरीका भी बिल्कुल अलग है और देखने में भी आप देखेंगे यह बिल्कुल अलग दिख रही है इसको हमें यहां से शिरू करना है और यहां तक बुनते हुए जाना है इस तरह से इसके लिए मैंने यह ओस्वाल की उन लिये दो कलर की उन में बनाएंगे हम इसको आप चाहें तो इसको सिंगल कलर में भी बना सकते हैं और इसके लिए मैंने ये दस नंबर की सलाई लिए नेटिंग ट्यूटर चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें इस बेल आइकन को हमारी लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और मैंने ये यहां 54 फंदे डाल के रखे हैं लेकिं 54 फंदे हैं यह हम यहां से गिन लेंगे इस चाल पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा ठारा उन्मीश वीश इकिस बाइस देश चौवश परचिस चब्विश सताइस 54 फंदे हैं यह 27 का डबल 54 होंगे यह अब हम इसको बुनेंगे पहले इसका बॉर्डर बनाएंगे हम यह वाला पार्टी इसका बनाएंगे तो हम इसको सिंगल कलर से ही बनाएंगे इसको हमें उल्टा-उल्टा बुनना है यह पूरी सलाई हमें इसी तरीके से करनी है पूरी सलाई हमने इस तरह से कर लिए उल्टे बुनते हुए अगली सलाई भी हम इसी तरह से करेंगे आठ सलाई हमें इस तरह से बनानी है यह दोनों तरफ से हमें उल्टा-उल्टा बोनते हुए यह देखिए इस तरह से बुनते हुए यह बॉडर मैंने 8 सलाई का बनाया है अगर आप यह पॉट्टन थोड़ा चोड़ा रखना चाहते हैं तो आप इसकी 10 सलाई 12 सलाई यह भी कर सकते हैं अब इसकी 8 सलाई बनाऊंगे उसके बाद मैं दिखाती हूं कि दूसरा कलर कैसे शुरू करेंगे इसमें यह दिखिए अब हमारी 8 सलाई पूरी हो चुकी है अब हम इसमें डबल कलर लगाएंगे दूसरे कलर से शुरू करेंगे हम इसको बुनना यहां से हम बुनेंगे सबसे पहले एक फंदा हमें इसमें बढ़ाना है यहां पर इस तरह से यह वाला फंदा उठाके बुन लेंगे हम यह वाले कलर से उसके बाद इसमें से बुनेंगे हम यह पांच फंदे एक फंदा हमारा यह बढ़ाया हुआ है और पांच फंदे हमने इसके और बुन लिये हैं अब हम इसको वापस करेंगे यह वाला फंदा हम बिना बुना ले लेंगे और बाकी के फंदे हम इसी कलर से बुनेंगे अब हमें यह वाला कलर बुन न आ इस वाले कलर में हम यह बुने यह पंदे नहीं बढ़ाया इए सिर्फ आमने जब यह वाला कलर बुनेंगे घंदे हम पंदे के लिए है ये लेकिन अगर आप इससे बड़ा बनाना चाहते हैं कि 6 नमबर या 7 नमबर का बनाना चाहते है तो आपको इस वाले कलर से भी जब हम शुरू करेंगे तो आपको पंदे बढ़ाने पड़ेंगे अगर आप छोटा बना रहें तो आप सिर्फ इस कलर से फंदे कि यह वाले फंदे हमने बुन लिये अब हमें दो फंदे एक्स्ट्रा बुनने हैं हर बार हम इनको दो फंदों को इस तरफ करते जाएंगे जब तक हमारी यह छे धारी बन जाए यहां पर अब हम यहीं से वापस करेंगे इसको यह वाला फंदा हम बेना बुना लेंगे अब हमने यह परपल शुरू किया था तो हमने फंदा नहीं बढ़ाया था अब हम यह वाला कलर शुरू कर रहें तो हम यहां फंदा बढ़ाएंगे उसी तरीके से यह वाला फंदा हम बुन लेंगे पहले फिर बाकी के फंदे बुनेंगे जो फंदे हमने पहले बुने थे यह परपल के वहां तक हम बुन लेंगे यह यहां एक आपको हूल जैसा दिखाई देगा तो यह आपको खुद समझ आ जाएगा कि हमें कहां तक बुनने हैं अगर आपको समझना है तो आप यहां कोई मारकर भी लगा सकते हैं आप दो फंदे और इधर से एक्स्ट्रा ले लेंगे पहला फंदा बिना बुना लेंगे और बाकी यह ऐसे ही बुन देंगे अब हम यह फिर इस कलर से शिरू करेंगे यहां हम फंदा नहीं बढ़ाएंगे यह पूरे भंदे हमने बना लिए अब हमें इसके दो फंदे और एक्स्ट्रा लेने हैं इस कलर में तो हमें साफ समझा जाएगा कि हम यह कहां तक ले बुनना है हमें लेकिन जब हम परपल के बाद यह वाला कलर लाते हैं तब हमें थोड़ा सा कन्फिजन होता है तो आप चाहें तो यहां एक मारकर लगा सकते हैं इस तरह से इस तरह से हमें इसको आगे तक बुनते जाना है अब हम यह वाला कलर शुरू करेंगे यहां फंदा बढ़ाएंगे यह आपको याद रखना है कि अगर यह मैंने चार नंबर के लिए बढ़ा बनाया है तो इसलिए मैं इसमें एक ही बार में फंदे बढ़ा रही हूं यहां एक कलर में लेकिन अगर आपको यह बढ़ा बनाना है तो आपको हर बारिस में यहाँ एक फंदा बढ़ाना होगा इस कलर से भी और इस कलर से भी यह देखिए यह मारकर होगा तो आपको यह समझा जाएगा कि यहाँ पर तक हमने बुनना है उसके आगे हमें दो फंदे और बुनने है यह देखिए इस तरह से हमें यह एक धारी यह बन गए एक यह बन गए एक और बनेगी है यह तीसरी है यहाँ पर हमें छे धारी बनानी है हमें यहां इसको मिडिल तक लाना है ताकि हमारे बीच में चार फंदे रह जाएं चाहें तो आप इसमें मिडिल में भी यहां पर एक मारकर लगा सकते हैं आदे फंदे इधर आदे फंदे इधर करके यहां हमारी है चवबन फंदे हमने पूरे लिए थे तो उसके आदे हम 27 फंदों में हम यहां मारकर लगा देंगे में नहां बार फंदे मारकर दो कर्ँदे मारक जए ढएंपा नहीं हम अदों में हम अक्मूं अब यह आसानी रहेगी इसको देखने में यह सलाई पूरी करेंगे हर बार हमें दो दो फंदे इधर करते जाने हैं तब तक यहां दो फंदे बाकी रह जाएं तब तक हम इनको इसी तरह से बुनेंगे अब फिर से हम यह वाला कलर शुरू करेंगे कि यह बुन गए हमारे पंदे अब हम दो फंदे इधर से और बुन लेंगे और यहां पर यह मार कर लगा देंगे किसे अबड़ प्रूछ के लुन एक ठाएं कि लुवाद करेंगे जाएं कि यहां दोे रहां कि यहां तरह सहे लुन दोदेंगे कि यहां प्रूश्क गववा हम करेंगे कि इस तरह से अब फिर से यह वाला कलर शुरू करेंगे एक पंदा बढ़ाएंगे सबस्थ लाइन शुरू हो रही है यह एक हम करना बढ़ाएं जब तक हमारे फंदे यह करें प्रफंदे और यहां तक आजाएगा यह दिखिए यह हमारा इधर का पोशन यह पूरा हो चुका है यह हमारी छे धारी पूरी हो गए और यहां हमारे यह दो फंदे बचे तो तो फंदे जब हमने इधर से शिफ्ट किये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे धारी हमारी यह बनी यह जब फंदे बढ़ जाते तो यहां ग्यारा फंदे बढ़ जात Ms Ip बिल्कुल इसी तरीके से हमे इधर का पाट भी यह बुनना है तो हम पहले वाले फंदे इस तलाय में ऐसे भीना भुने ले लेंगे सारे भंदे हम इस सलाई में ले लेंगे मार कर हम इसमें ऐसे ही रहने देंगे कि यह इदर का पाट पूरा हो गया बिलकुल इसी तरह हम इदर बुनेंगे जब हम यहां से बुनना शुरू करेंगे तो हम पीछे की तरफ बुनेंगे जैसे हम सीधी सलाई बुनते हैं क्योंकि हम यहां से जो कलर का धागा लगाएंगे अगर हम आगे की तरफ बुनेंगे तो हमारे इस तरह का पाट आएगा जो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा तो हमें पीछे की तरफ बुनना है इसको यहां से हमें एक फंदा उठा के बुनना है क्योंकि हम यह वाला कलर लगा रहे हैं इस कलर से हमें हर बार फंदा बढ़ाना है यह बना दिया और पाँच फंदे हम बना लेंगे बिल्कुल उसी मैथड से हमें इसको बनाना है जैसा हमने इस तरफ बनाया बस हमें ये पीछे की तरफ बुणना है ये फंदा बिना बुणना ले लेंगे अब यहां दूसरा कलर लगाएंगे इधर भी हमें वही करना है कि इस कलर से जब बनाएंगे तो फंदा नहीं बढाएंगे दो फंदे और एक्स्ट्रा लेंगे यहां से वापस करेंगे इसमें मारकर लगा लेंगे यहां अब यह वाले कलर से शुरू करेंगे यहां पर एक खंदा बढ़ाएंगे यहां तक बूनके मारकर रटा देंगे दो फंदे और बुनेंगे यहां से वापस करेंगे पहला फंदा बिना गुना लेंगे फिर यह बाले कलर से बुनेंगे फिर दो फंदे और यहां एक्स्ट्रा करेंगे यहां मारकर लगा लेंगे इसी तरह से बुनते हुए हमें यह इधर की साइड की तरह छे धारी पूरी करनी है यह ओफ फ्वाइट कलर की छे पंदे हमारे इधर बढ़ जाएंगे छे पंदे हमारे उधर बढ़ चुके हैं तो यह पूरे पंदे मिलाके 66 स्टिचेज हो जाएंगे यह देखिए अब हम फिर से यह वाले कलर से शुरू कर देंगे इसी तरह से बुनते हुए हम यह छे धारी फुरी करेंगे अभी हमारे यह तीसरी शुरू ह kangaroo हो भी हम यह से बुनेंगे हमारे दो फंद य इधर से बच या और यह सब्द़ करते जाएंगे तो यह यह तक नाव कि यह रोकाफ कर लिंद कि इंदा करोलिया है तर्टीडा दिस द्पंद ने भख़्बाद हैं? एसरी purchasing मार करके 20 फंद डिधिया इदर बचे और नहीं कोई भी भडाना कि भाए है डीख कोई आ समझे हम इस ऐसा अ हम आलगा लगाया था, हम भानला इस द्पंद भाए कर दो कम आधाद दिया है इस सेलाई में ले लेंगे और दूसरी तरफ से इसको बुनना शुरू करेगे इसमें सब अब मारकर भी निकाल देंगे इसकी जरूरत नहीं है वह हमें इसमें कोई भी भंदा घटाना बरहना नहीं है कि यह वाले ही सलाई से शुरू करेंगे हर बार हमें यह धागा प्लटना होता है दो दो सलाई की लाइने बनेंगी कि यह हमें बुनना है यह वाला पोशन यह देखेंगे आप यह यहां से यह एड़ी का यह वाला प्रट हम बुनेंगे यह वाला हिस्सा अब हमें बुननी है यहां पर एक दो तीन चार पांच छे साथ छे सलाई यहां से हमारी यह साथ लाइन बनेंगी तो हमारी यह 14 सलाई में बनेंगी साथ लाइन पहले दो सलाई इस कलर की फिर दो सलाई इस कलर की इस तरह से साथ लाइन में हमारी यह 14 सलाई हो जाएंगे 14 सलाई हमने बुननी है कि उसमें कोई भी फंदा घटाना नहीं है कोई भी हमें बढ़ाना नहीं है बस ऐसे ही बुनते जाना है हमने दोनों तरफ से देखें, यह 14 सलाई बुनने के बाद मैं दिखाऊंगे आपको इसमें 14 रोज बुनने के बाद हम इसमें फंदे घटाना शुरू करेंगे फिर हमारा यह वाला पार्ट बनेगा और यहां से हम हर सलाई में फंदे घटाते जाएंगे लंबाई पूरी होने तक यह दिखिए यह इसकी हमने 14 रोज पूरी कर लिए यह चौदा सलाई यहां से यहां तक यह दिखिए यह दागा था यहां तक हमने बढ़ाते हुए बुने यह यहां से उपर हमने यह एक दो तीन चार पाँच छे साथ साथ लाइन हमने यह बिना कोई यहां पर कोई फंदा घटाया नहीं कोई बढ़ाया नहीं इसी तरह से यहां से भी यहां से हमने यह बिना कोई फंदा घटाया बढ़ाए यह हमने 14 सलाई कर लिए हैं यह हमने पूरी की अब इसके बाद हमें फंदे घटाने शुरू करने है जब हम यह वाला धाग् सोरी करेंगे, तब भी और जब वह शुरू करेंगे ये ये पहला फंदा, जो हम बुनेंगे। हम आजरा हम ये की फंदा करते हुए बुनेंगे। जब बनाएगे पूरीसज़ाइद करन के पूरी दहाँ कि इस तरह से हम यह सलाई पूरी कर लेंगे यह लेखिए यह थे हमने सलाई पूरी कर ली अब इधर से तो हम यह ऐसे ही बना देंगे पूरी सलाई होने तक और फिर यहां से slice शुरू करेंगे फिर दो फंदे का एक फंदा लेके शुरू करेंगे और यह हमें दोनों color से same method करना है जब हम वो वाला color शुरू करेंगे तब और जब यह color शुरू करेंगे यह इधर से भी और उधर से भी अब यह हमने उधर से दो फंदे का एक फंदा किया, अब हमने इधर से दो फंदे का एक फंदा किया, इसी तरह से हम यह सलाई पूरी करेंगे, यह हमने यह सलाई पूरी कर लिए, अब हम फिर यह वाला कलर से शुरू करेंगे, तो यहां से भी हम यह दो फंदे का एक फंदा क करेंगे उधर से सलाइश शुरू करेंगे फिर से दो फंदे का एक फंदा शुरू करेंगे हर बार हमें इधर से भी इधर से भी सलाइश शुरू करते टाइम दो फंदे का एक फंदा बुनते जाना है और यह हमें तब तक बुनना है जब हमारे पैर की लंबाई पूरी हो जा करना है यह देखिए अब हमने इसको एक एक फंदा दोनों तरफ से घटाते हुए यह इतना पूरा कर लिया है यहां से हमने यह लाइने गिनेंगे सबसे फस्ट से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौन दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सोला सतरा ठारा उननीस पैर को देखेंगे हम इसको कैसे ना पेंगे हम यह वाला जो हमारा पाट है यह तो हमारा बैक साइड में आएका जहां से हमने यह प्लेन बुना बिना घटाए हुए और बिना बढ़ा हुए जो पाट हमने यह बुना था यह हमारा एड़ी का पाट होगा है इस पे हम यह एड़ी रखेंगे यहां पर यह वाला पाट यह है यह समझे आप इसको हम यहां रखेंगे और इसको यहां से ऐसे ना पलेंगे यह देखेंगे आप यह पूरा आ रहा यह हमारी लंबाई है इस हिसाब से आप नाप के अपनी पैर की लंबाई पूरी करेंगे और उसके बाद आप हम इसे बंद करेंगे यह हमारे यहां बचे हैं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नोग दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा ठारा अठारा पंदे हैं हमारे इसमें यहां आपके इससे एक दो फंदा कम भी हो सकते हैं बीज बाईस चौबीज जितने पंदे आपके यहां बचेंगे उसी साथ उसी उतने ही फंदे आप यहां बंद करेंगे हमारे यह 18 फंदे हैं तो हम 9 फंदे इनमें ऐसे बुन लेंगे यह 9 फंदे हमने बुन लिए नौ फंदे हमारे यह इधर बचेंगे अब इनको इस तरह से हम यहां डबल करके इन्हें हम बंद कर देंगे एक फंदा पीछे का लेंगे एक आगे का लेंगे यह बंद कर दिया यह थोड़ा टाइटली हमें बंद करना है फिर यह वाला एक फंदा पीछे का और एक आगे का इस तरह से हम यह पूरे फंदे बंद कर देंगे इसके बाद हम इसके सिलाई करेंगे पूरे फंदे इस तरीके से बंद कर दिया हम यहां थोड़ा से लंबा धागा रोक के इसको काट देंगे सिलाई के लिए यहां से यह वाला धागा भी काटेंगे अब यह बनके तयार हो गया कि यह बनके इस तरह से दिखेगा और इसकी सिलाई करेंगे इसकी सिलाई हम सीधी तरफ से करेंगे आप चाहें तो इधर कैसे भी आप इसकी सिलाई कर सकते हैं जैसे आप कमपोटेबल हो लेकिन मैंने जो इसकी सिलाई की है इस तरह से यहां से यह वाला भंदा लिया यहां से यह वाला भंदा यह वाला लेंगे पर यहां से लेंगे इस तरह से यह धारी बिल्कुल एक जैसे मिलक्ए आएंगी देखिए यह वाली धारी जो बिल्कुल एक जगा आ रही है इस तरीके से अगर हम सीधी तरफ से सिलेंगे यहां से यह फंदा लेंगे फिर इस के लर करेंगे इसी तरह से हमें इसको पूरे को सिलना है अजयकी लेकर से लेंगे इसक भी जरीके में जाएब तरह वाली जगें जाएबे यहां से लेके सीधा यहां से गलिल्कुल एफ यहां से जाली को सिलेंगे इस तरह से हम इसको पूरे यहां से लेके इसको और हमें यहां तक पूरा सिलना है उसके बाद हम यह एक्स्ट्रा दागे इसके कर्ट देंगे कि यहां से लिए पूरी करें अब हम इसके पूरी दिखाती हूं मैं यहां से सिलते हुए हमने इसके शिलाईए पूरी कर लिया है अब हम इसको यहां से पक्का कर देंगे यह हो क्या यह देखिंगे आप बिल्कुल लाइन से लाइन मिलके आई है अगर हम सीधी तरफ से इसको सीलेंगे वैसे तो इसको जैसे आप कमफोर्टेबल हो यह वाला धागा हम इस तरफ दबा देंगे लाइन मिलके लाइना झाली तर देंगे यह हम वग foto जबेसको जाएनाली के वाली कि अदध्धिंगे खान से लाइन मिलके लाइना तर देंगे यह देखिए यह बनके तैयार हो गया बस इसमें तोड़ा सा यहां से आपको यह बढ़ाना और यह यहां से आपको गटाना थोड़ा सा ही है वाकी एक दम बिल्कुल सिंपल है और बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाता है बहुत ज्यादा उन भी नहीं लगती इसमें पचास ग्राम के करीब उन लगेगी आपके अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें थैंक यू अल्वा है अल्वार जढए धया अल्वान ऑर की यू ज़िक खते बहुत आपको मेरे उन भावचको